bank nifty 64% यहाँ पर राइटर कॉल में बैठा हुआ है, 78% बायर है कॉल में, तो bank nifty में थोड़ा सा ज़्यादा बायर है, bank nifty कम यहाँ से नीचे लग रहा है। फिन निफ्टी 75% राइटर वो आपको है वो कॉल में है, बायर 62% कॉल में है, ये भी यहाँ से बेरिश है। और मिड कैप निफ्टी यहाँ से थोड़ा सा बुलिश दिख रहा है क्योंकि राइटर पुट में बैठा हुआ है और बायर भी। सपोर्ट रेजिस्टेंस न्यूट्रल पॉइंट आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ पे लाइव में ये जरूर चेंज होता रहेगा जो मैं आपको अपडेट करता रहूँगा। अब कौन से लेवल पर आपको ट्रेड करना है, फिलहाल अगर आप यहाँ पे देखें तो निफ्टी सपोर्ट लेता हुआ नजर आया है 24,084 के आसपास, ये सपोर्ट है। रेजिस्टेंस इसका 24,340 का है और न्यूट्रल पॉइंट बीच में कहीं होगा, जबकि सपोर्ट ये ले रहा है 24,084 से। bank nifty का सपोर्ट अगर आप देखें तो वो ब्रेक हुआ है पूरा, इमीडिएट इसका सपोर्ट नीचे में 24,400, 24,500 का दिख रहा है। रेजिस्टेंस 24,020, सॉरी दोस्तों ये निफ्टी फिन का है, माफ़ी चाहता हूँ आज कुछ ज़्यादा ही गड़बड़ हो रहा है मेरे से, सॉरी इसके लिए। अभी आप देख सकते हैं कि 22,465 का यहाँ पे क्या है सपोर्ट है और रेजिस्टेंस 22,663 का है, यानी ये लेवल पे रेजिस्टेंस है। ऊपर जाएगा तो मैक्सिमम 22,748 का हो सकता है। और bank nifty आज देखें, कल एक्सपायरी bank nifty का है। bank nifty अभी सपोर्ट तो यहाँ ब्रेक कर दिया है जो 49,960 का था, तो इसका एक्सटेंशन नीचे से आपको 49,600 तक आ सकता है। और ऊपर में जब तक 50,000 के ऊपर नहीं निकले आप लॉन्ग पोजीशन नहीं करिए। टारगेट 50,400 का होगा ऊपर अगर निकलेगा तो, ऊपर के लेवल में। मिड कैप निफ्टी आप देखें तो मिड कैप निफ्टी बिल्कुल अभी अपना कहिए कि रेजिस्टेंस है, इसको पहले रेजिस्टेंस था ये, फिर बाद में सपोर्ट बना, ये ब्रेक करके थोड़ा नीचे आया सपोर्ट तो 12,580 का है। इसके ऊपर निकलते ही हमें लॉन्ग पोजीशन बनाना है, जब तक ये 12,580 को ब्रेक नहीं करता है ऊपर साइड में तब तक हमें लॉन्ग पोजीशन नहीं कैरी करना है। FII थोड़े से कैश में यहाँ पे सेल किए हैं, DI ने बाइंग किया है। ओवरऑल डेटा यहाँ पे बड़े प्लेयर का बेरिश है दोस्तों। तो आपको अगर वीडियो अच्छा लगा जरूर लाइक करिए, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब करिए, बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके रखिए, डिस्क्लेमर जरूर पढ़िए दोस्तों। वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पज़ के आधार पर आया है। इस वीडियो का, इस डेटा का कहिए कि वेटेज ओनली 30 टू 40% है, लाइव का डेटा बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से ही लेके सलाह करिए और उनके ही सलाह के ऊपर ट्रेड करिए दोस्तों। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं कल लाइव मार्केट में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।